बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। School based assessment 2023-24 आज हम इसका Class 8 का Computer का पेपर करेंगे First Term. इसकी हम ऑब्जेक्टिव जो है वो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं बता दूं कि इसके मैंने दो पेपर जनरेट किए हुए थे, एक ये पेपर है और जो दूसरा पेपर है उसकी वीडियो का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। इसकी ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन नंबर 1 है रोबोट आर कॉल्ड, कि रोबोट्स को भी कहा जाता है। इसका आंसर आएगा डी वाला। अब इससे नेक्स्ट आएगा question number 2, computed tomography is an application of, के कंप्यूटेड टोमोग्राफी डैश की एक एप्लीकेशन है। इसका आंसर आएगा सी वाला, थ्री डी इमेजिंग। अब इससे नेक्स्ट कौन सा क्वेश्चन नंबर 3, इसका आंसर आएगा सी वाला 3। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 4, इसका आंसर आएगा सी वाला सैटेलाइट कम्युनिकेशन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 5, इसका आंसर आएगा सी वाला वाईफाई। क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर आएगा डी वाला कॉलम्स। क्वेश्चन नंबर 7 जो आंसर है इसका आंसर आएगा बी वाला M S Excel. Question number 8 जो आंसर है इसका आंसर आएगा बी वाला I F function. Next है क्वेश्चन नंबर 9, इसका आंसर आएगा बी वाला लेटर्स। क्वेश्चन नंबर 10 जो आंसर है इसका आंसर आएगा सी वाला पाई। ये है इसके एमसीक्यू, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताऊँ मैंने एक और पेपर देखा था उसके भी एमसीक्यू इससे डिफरेंट थे, लेकिन जो सी सब्जेक्टिव थी वो सेम थी। तो जो से डिफरेंट एमसीक्यू थे उसकी मैंने अलहदा वीडियो बनाने के बजाय मैं इसी में ऐड कर दी है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है एक क्वेश्चन नंबर 1, इसका आंसर आएगा ए वाला artificial intelligence. Question number 2 जो है इसका आंसर आएगा सी वाला ब्लॉकचेन। क्वेश्चन नंबर 3 जो है इसका आंसर आएगा guided media. Question number 4 जो है इसका आंसर आएगा ए वाला नेविगेशन एंड मॉनिटरिंग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 5, इसका आंसर आएगा बी वाला। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 6, इसका आंसर आएगा डी वाला जो आंसर है। इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 7, इसका आंसर आएगा सी वाला। क्वेश्चन नंबर 8 जो आंसर है इसका आंसर आएगा सी वाला। और क्वेश्चन नंबर 9 जो आंसर है इसका आंसर आएगा डी वाला। ये थे इसके एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव पार्ट। अब इससे नेक्स्ट है इसका सब्जेक्टिव पार्ट, इसको स्टार्ट करते हैं। इसका क्वेश्चन नंबर 11 है, इसका part 1 है ए वाला, write the steps of resize the column in M S Excel, के एम एस एक्सेल में कॉलम का साइज तब्दील करने का मराहिल बयान करें। इसका आंसर आएगा ये वाला, 1 2 3, ये तीन मराहिल दिए हुए हैं। अगर मैं इनको भी पढ़ने लग गया तो वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगी, इसलिए इसको मैं नहीं रीड कर रहा। इसका आंसर है ये वाला। अब इससे नेक्स्ट है इसका बी वाला part, write the steps of apply borders in M S Excel, कि एम एस एक्सेल में सेल के गिर्द बॉर्डर लगाने के मराहिल बयान करें। इसका आंसर आएगा ये वाला, इसके भी 3 पॉइंट हैं। अब इससे नेक्स्ट है इसका सी वाला part, write names and example of any two built in functions use in M S Excel. तो इसका आंसर आएगा ये वाला, ये नेम्स है और ये इनकी एग्जाम्पल्स हैं। ये है इसका आंसर। अब इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 12, इसका ए वाला पार्ट है write any 5 applications names of Google Sheets. इसका आंसर आएगा ये वाला, 5 एप्लीकेशंस के नाम लिखने थे तो ये ज़्यादा हैं, आप इनमें से 5 कर सकते हैं। ये है इसका आंसर। अब इससे नेक्स्ट है इसका बी वाला part, write any 5 points about Google Sheets that make it better than the other spreadsheet software. तो इसका आंसर आएगा ये वाला, 5 पॉइंट्स लिखने थे लेकिन ये ज़्यादा हैं, आप इनमें से 5 जो है वो कर सकते हैं।
ये है इसका आंसर। अब इससे नेक्स्ट है इसका सी वाला part, describe the purpose of Google Sheets and write its four features. इसका आंसर आएगा ये वाला, ये गूगल शीट्स है और इसके जो से फीचर्स हैं वो चार लिखने थे, लेकिन ये ज़्यादा है, इनमें से चार कर सकते हैं। अब इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसका पार्ट नंबर ए जो है वो है what does five G stand for, how much data transfer rate will five G offer. कि फाइव जी का मतलब क्या है, फाइव जी कितना डाटा ट्रांसफ़र रेट पेश करेगा। इसका आंसर आएगा ये वाला, ये है इसका answer, five G abbreviation fifth generation, data transfer rate of five G is twenty G B P S. ये है इसका आंसर। अब इससे नेक्स्ट है इसका बी वाला part, enlist any six applications of artificial intelligence. इसका आंसर है ये छः लिखनी है, लेकिन आप इनमें से ज़्यादा हैं, ये वाली इनमें से छः लिख सकते हैं। इससे नेक्स्ट है इसका सी वाला part, define emerging technologies and give examples of four emerging technologies. के उभरती हुई टेक्नोलॉजी की तारीफ करें और चार उभरती हुई टेक्नोलॉजीज़ की मिसालें दें। इसका आंसर आएगा ये वाला, ये है इसकी डेफिनेशन और ये इसकी एग्जांपल्स हैं, चार उसने कहा हुआ है लेकिन ये ज़्यादा हैं। ये है इसका आंसर और यहाँ पर हमने ये पेपर जो है कंप्लीट कर लिया हुआ है। अल्लाह हाफिज़।